हेलो दोस्तों, आपका YOGESH ACADEMY में स्वागत है। तो आज की इस वीडियो में हम vidyalankar institute of technology के बारे में देखने वाले हैं, जिसे हम vit mumbai के नाम से भी जानते हैं। तो आपको इस वीडियो में इस कॉलेज से रिलेटेड कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, लाइक लास्ट ईयर का कट ऑफ क्या कहता है, प्लेसमेंट के बारे में, feestructure के बारे में। तो आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिल जाएगी। तो प्लीज़ गाइस वीडियो को पूरा एंड तक देखना। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट 1999 में हुआ था, तो लगभग आज से 20-22 साल पुराना कॉलेज है। अब कॉलेज के इंस्टीट्यूट नेम की बात करें तो कॉलेज का पूरा नाम vidyalankar institute of technology wadala mumbai है। अब कॉलेज के लोकेशन की बात करें तो college vidyalankar educational campus, Vidyalankar college मार्ग, wadala ईस्ट, मुंबई, पिन कोड 4,37,000 में है। अब स्टेटस की बात करें तो college unaided non autonomous college है, जो कि approved by AICTE New Delhi से and recognise by government of Maharashtra से and affiliated by Mumbai university से। महाराष्ट्र गवर्नमेंट से इस कॉलेज को ए ग्रेड भी मिला हुआ है। अगर आपको इस कॉलेज से रिलेटेड और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इस कॉलेज की वेबसाइट पे भी जा सकते हो, जो कि यहाँ मेंशन की गई है W W dot V I T dot education dot in. अब एन आई आर एफ रैंक की बात करें तो कॉलेज का 250 से 300 तक के आसपास रहता है। अब कॉलेज से नियरेस्ट एयरपोर्ट की बात करें तो सांता क्रूज एयरपोर्ट है, जो कि 20 किलोमीटर की दूरी पे। नियरेस्ट रेलवे स्टेशन की बात करें तो वडाला है, जो कि 1.5 किलोमीटर की दूरी पे। नियरेस्ट बस स्टैंड की बात करें तो दादर है, जो कि 3 किलोमीटर की दूरी पे। अब कॉलेज के डी टी ए कोड की बात करें तो कॉलेज का D T A code 3139 है। अब कोर्सेज़ की बात कर ले तो ये कॉलेज हमें बी और एम ई की डिग्री प्रोवाइड करता है। बी मतलब bachelor of engineering and M E मतलब मास्टर ऑफ इंजीनियरिंग। तो बी की बात करें तो बी में हमें कंप्यूटर इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 120 सीटें हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिल जाता है, जिसमें 120 सीटें हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन मिल जाता है, जिसमें 120 सीटें हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 120 सीटें हैं। बायोमेडिकल इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 60 सीटें हैं। तो टोटल बी में हमें 540 सीटें मिल जाती हैं। अब एम ई की बात करें तो एम ई में हमें कंप्यूटर इंजीनियरिंग मिल जाता है, इसमें 18 सीटें हैं। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मिल जाता है, इसमें 18 सीटें हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेलीकम्युनिकेशन मिल जाता है, इसमें एटीन, 18 सीटें हैं। तो टोटल हमें एम ई में 54 सीटें मिल जाती हैं। तो अब हम इस कॉलेज का कट ऑफ भी देख लेते हैं। तो हमें यहाँ पे mhtcet 2020 का कट ऑफ दिया हुआ है। तो हम सभी ब्रांच का कैटेगरी वाइज कट ऑफ देख लेते हैं। तो कंप्यूटर डिपार्टमेंट की बात करें तो ओपन का कट ऑफ 95.98 परसेंटाइल गया था, ओबीसी का 95.31 परसेंटाइल गया था, एससी का 92.72 परसेंटाइल गया था, एसटी का 65.40 परसेंटाइल गया था, ईडब्ल्यूएस का 93.12 परसेंटाइल गया था, टीएफडब्ल्यूएस का 96.56 परसेंटाइल गया था, एंड जेईई मेंस का 92.20 परसेंटाइल गया था। तो आप इस कॉलेज में जेईई मेंस के भी मार्क्स से एडमिशन ले सकते हो। उन लोग के लिए 15% रिजर्वेशन होती है हर कॉलेज में। अब आईटी डिपार्टमेंट की बात करें तो ओपन का कट ऑफ 94.14 परसेंटाइल गया था, ओबीसी का 92.15 परसेंटाइल गया था, एससी का 88.55 परसेंटाइल गया था, एसटी का 45.08 परसेंटाइल गया था, ईडब्ल्यूएस का 90.778 परसेंटाइल गया था, टीएफडब्ल्यूएस का 95.98 परसेंटाइल गया था, एंड जेईई मेंस का 89.96 परसेंटाइल गया था।
अब ई एक्स टी सी की बात करें तो ओपन का cut off eighty six point four nine percentile गया था, ओ बी सी का eighty point five four percentile गया था, एस सी का seventy three point five three percentile गया था, एस टी का eighty six point zero zero percentile गया था, ई डब्ल्यू एस का seventy point zero eight percentile गया था एंड टी डब्ल्यू एस का eighty nine point one three percentile गया था। जे ई मेंस का seventy eight point three seven percentile गया था। अब इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट की बात करें तो ओपन का cut off seventy two point five two percentile गया था, ओ बी सी का fifty one point six five percentile गया था, एस सी का sixty three point nine nine percentile गया था, एस टी का fifty point eight zero percentile गया था, ई डब्ल्यू एस का sixty one point zero one percentile गया था, टी डब्ल्यू एस का eighty four point two six percentile गया था, जे ई मेंस का twenty four point five two percentile गया था। अब बायोमेडिकल डिपार्टमेंट की बात करें तो ओपन का cut off sixty three point four zero percentile गया था, ओ बी सी का forty three point four zero percentile गया था, एस सी का forty five point seven two percentile गया था, एस टी का fifty eight point six three percentile गया था, ई डब्ल्यू एस का thirty three point three three percentile गया था, टी डब्ल्यू एस का eighty three point three four percentile गया था, जे ई मेंस का fifty eight point five six percentile गया था। तो अगर आप आपको इस कॉलेज में एडमिशन चाहिए सी एस आई टी के लिए तो आपको लगभग नाइन्टी फाइव के अराउंड परसेंटाइल चाहिए जब आपका इस कॉलेज में एडमिशन हो पाएगा। अब कॉलेज की feestructure की बात करें तो हमें यहाँ पे फर्स्ट ईयर बीटेक की फ़ीस दी हुई है, तो देख लेते हैं। कॉलेज की जो ट्यूशन फीस है one lakh thirty three thousand ninety five rupees है, development fees sixteen thousand nine hundred five rupees है, university and other fees seven hundred ninety rupees है। तो टोटल आपकी fees one lakh fifty thousand seven hundred ninety rupees है। अब कैटेगरी वाइज सभी का फ़ीस देख लेते हैं तो ओपन की fees one lakh fifty thousand seven hundred ninety rupees है, O B C, E W S, S B C की fees eighty four thousand two hundred forty three rupees है एंड टी डब्ल्यू एस की fees seventeen thousand six hundred ninety five rupees है। जम्मू एंड कश्मीर वाले लोग के लिए twenty four thousand seven hundred ninety rupees है। अब मेन आता है प्लेसमेंट एंड पैकेज। तो गाइस यहाँ पे कुछ कंपनी मेंशन की गई है जिनका पैकेज टेन लाख प्लस था। तो देखो इस कॉलेज का highest package thirty seven point five lakhs गया था। अब अकेडमिक ईयर के हिसाब से देख लेते हैं हम टोटल कितने बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था। तो 2017-18 की बात करें तो टोटल 406 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था। 2018-19 की बात करें तो टोटल 438 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था। 2019-20 की बात करें तो टोटल 469 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था। एंड 2020-21 की बात करें तो टोटल 521 बच्चों का प्लेसमेंट हुआ था। तो ओवरऑल देखें तो एकदम मस्त कॉलेज है। आप इस कॉलेज को अपने कॉलेज की लिस्ट में भी ऐड कर सकते हो। अगर आपको इस कॉलेज से रिलेटेड कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट प्लीज़ कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.